हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T2 Pro Android mobile phone में अगर आप किसी को भी कॉल करते हैं तो आपकी जो कॉल है वो सेंड नहीं हो पाती है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आप किसी को कॉल करते हैं तो आपकी कॉल सेंड नहीं हो पाती है, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ना आपको जो है सबसे पहले अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन की कॉल जो है वो सेंड नहीं हो पाती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियाँ जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके फ़ोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इसका डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए इस कॉलिंग के ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे, एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इस छोटे से पेज में आपको है ना ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा, या फिर ऐप इन्फो के सामने जो सर्कल के अंदर आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ना ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है, ठीक है। आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको डिलीट का ये बटन टैप कर देना है। आपका नीचे की साइड ये डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला दोनों डेटा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट कर देना है, जिससे आपकी जो कॉल सेंड नहीं हो पा रही है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये जो है प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के मोबाइल फ़ोन की जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है, ठीक है। तो अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करने के लिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको जो है सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलता है, इसे भी आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको जो है ना इस वाले पेज पर अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है, आपको नेक्स्ट पेज में सबसे नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो आपको नीचे की साइड थोड़ी देर में लिखा हुआ आ जाएगा network setting have been reset. इस तरीके से आप जब फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पा रही प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अभी यहाँ पर आपको सबसे आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेट, सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है।
अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए, फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे ये erase all data factory reset पे आपको टैप करना है, ठीक है। इससे आपको मोबाइल फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की कॉल जो सेंड नहीं हो पा रही, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए हैं सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं हो पा रही है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी।